Students, हमारा जो टॉपिक है वो है बॉडी एंड आई लैंग्वेज। हमने अभी तक जितना भी कोर्स के अंदर डिस्कस किया, फोरेंसिक ऑडिटर के स्किल्स के बारे में भी उसमें एक डिस्कशन की थी, जिसमें हमने कहा था कि एक फोरेंसिक ऑडिटर जो है वो क्रिएटिव होना चाहिए, फोरेंसिक ऑडिटर के पास इंटरव्यू के स्किल्स होने चाहिए, उसकी ऑब्जर्वेशन जो करने के स्किल्स हैं वो होने चाहिए, वो स्केप्टिसिज्म माइंड का होना चाहिए। इसी तरह जब कोई फ्रॉड करता है तो उसकी आई एंड बॉडी लैंग्वेज जो होती है वो बहुत ज़रूरी होती है ऑब्जर्व करना। आप अक्सर अपनी नॉर्मल लाइफ के अंदर डिस्कस करते हैं या देखते हैं, जब कोई भी बंदा, कोई भी रिसोर्स, कोई भी पर्सन आपसे बात कर रहा होता है, वो कभी कभार कोई अगर कोई गलत बात कर रहा है या झूठ कह रहा है तो आपको उसकी उसके बात करने के स्टाइल से, उसकी बॉडी की लैंग्वेज से आपको फील हो जाता है कि ये जो बात कर रहा है इसमें कुछ गलत बात लग नज़र आती है। इसी तरह आज हमने एक बॉडी लैंग्वेज के बारे में डिस्कस करना है और आफ्टरवर्ड्स हम आई लैंग्वेज के बारे में डिस्कस करेंगे। बॉडी लैंग्वेज के अंदर इंक्लूड क्या होता है? जब फोरेंसिक ऑडिटर किसी से बात कर रहा हो तो उसकी जो बॉडी लैंग्वेज है उसको ऑब्जर्व करना फोरेंसिक ऑडिटर के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उससे उसको एटलीस्ट कुछ ना कुछ अंदाज़ा हो जाएगा कि किधर प्रॉब्लम एग्जिस्ट कर सकती है और किधर प्रॉब्लम एग्जिस्ट नहीं करती। बॉडी की बात करें, बॉडी लैंग्वेज की, बिहेवियर की, तो उसमें आपकी पिच ऑफ द वॉइस आता है, स्पीड आती है, आपकी लेग्स किस तरह से मूव कर रही हैं वो आता है उसके अंदर, और बॉडी की मूवमेंट। बॉडी की मूवमेंट ऑब्वियसली इसमें आपकी बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड हो जाती हैं। इसके साथ साथ अगर आप जो जो भी एक फोरेंसिक ऑडिटर है वो अगर किसी इन्वेस्टिगेशन के अंदर इंटरव्यू कर रहा है तो वो जो नेक्स्ट बंदा जिसका वो इंटरव्यू कर रहा है या किसी से भी वो डिस्कशन कर रहा है, अगर वो स्ट्रेस नज़र आ रहा है बात करते हुए और उसके अलावा स्ट्रेस के साथ साथ वो डिप्रेशन में है, एंजाइटी में है, तो इसका मतलब ये है कि कुछ गड़बड़ है। क्योंकि याद रखिएगा जो एंजाइटी है और स्ट्रेस है वो बेसिकली क्यों होता है, किसका? डिसेप्शन का। डिसेप्शन का मतलब होता है धोखा देना। आपने इसको ज़रा अगर मैं अपनी पर्सनल लाइफ के साथ लिंक करूं तो अक्सर आपने देखा होगा जो लोग झूठे होते हैं वो हमेशा अपनी आवाज़ को ज़्यादा बुलंद करके बात करते हैं। क्यों? क्योंकि उन्हें पता है हम मतलब गलत हैं, तो जब वो आवाज़ ऊंची करके बात करेंगे तो उन्हें पता है कि अगला बंदा शायद चुप हो जाए, तो वो इस चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं। तो बॉडी की जो लैंग्वेज है उसको अंडरस्टैंड करना ड्यूरिंग द इन्वेस्टिगेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। जैसे कि हम डिस्कस कर लेते हैं, first paragraph, the body behaviours could be certain movements, pitch of the voice, speed of talking, crossing legs और आर्म्स और अदर बॉडी मूवमेंट्स।
Some body languages cues are related to anxiety or stress and thus could be related to deception. हमेशा एंजाइटी और डिप्रेशन जो है वो एक क्यू होता है, एक सिग्नल होता है डिसेप्शन का। सो, सम आपने इन चीज़ों को जो है वो ऑब्जर्व करना है। इसी तरह हम देख सकते हैं सेकंड पैराग्राफ में देखें, अनयूजुअल और excessive touching hands or face but body language cues are not absolute. उसने कहा बॉडी लैंग्वेज में अक्सर जब बंदा झूठ बोल रहा होता है बार बार अपने चेहरे को हाथ लगाएगा, पसीना आना शुरू हो जाएगा, बार बार इधर सोच रहा होगा कि मैंने क्या कहना है क्या नहीं कहना है। इसका मतलब यह है कि कुछ प्रॉब्लम है। लेकिन इस बॉडी लैंग्वेज का ये कतन मतलब नहीं है कि ये गारंटी कर रहा है कि कुछ प्रॉब्लम है, कुछ गलत बात हो रही है। सिर्फ ये एक सिम्टम्स हैं कि that the problem can be exist, मतलब something is fishy fishy in the conversation जिसके साथ आप बात कर रहे हैं। बॉडी लैंग्वेज के साथ साथ आई लैंग्वेज की बात करें, it is very interesting topic eye language. अब आईज जो हैं आपकी वो डिफरेंट होती हैं, किस तरह से कभी आप ऊपर देखते हैं, कभी डाउनवर्ड देखते हैं, कभी राइट एंड लेफ्ट। तो ये एक साइकोलॉजी में बताया गया है कि अगर आईज की मूवमेंट्स राइट होती हैं तो उसका मतलब क्या है, वो क्या सोच रहा है, अगर वो लेफ्ट की तरफ देख रहा है तो उसका मतलब क्या है, वो क्या सोच रहा है। तो हम इसको अब डिस्कस करते हैं। अगर एक बंदा अपनी आईज को लेफ्ट की तरफ रोटेट करता है और ऊपर की तरफ देखता है, अगर एक पर्सन अपनी आईज को लेफ्ट करता है एंड then up, जैसे कि लिखा हुआ है आई लैंग्वेज की हेडिंग के नीचे eyes to the left and up, इसका क्या मतलब है कि आप विजुअल इमेजेस अपने हिस्ट्री से, अपनी पास्ट से सोच रहे हैं। जैसे आपसे अगर पूछा जाए what colour was your first car, आपकी गाड़ी का जो आपने पहली गाड़ी ली थी उसका क्या कलर था, तो आप क्या करेंगे, हमेशा याद देखिएगा आप लेफ्ट की तरफ सोचेंगे और फिर ऊपर की तरफ देखेंगे, तो आप क्या याद कर रहे होंगे, आप अपनी हिस्ट्री के बारे में याद करेंगे। तो जब भी कोई बंदा अपना अपनी आप कोई सवाल करते हैं तो अगर कोई बंदा लेफ्ट की तरफ देख रहा है और आप, तो इसका मतलब यही है कि वो कोई विजुअल इमेजेस जो है आपने हिस्ट्री के याद कर रहा है। Next, eyes to the left toward the ear, आपने अपनी आईज को लेफ्ट की तरफ किया, ऊपर नहीं देखा लेकिन अपने ईयर की तरफ मूव किया, इसका क्या मतलब है कि आप ऑडिटरी मेमोरीज को याद कर रहे हैं। जैसे कि आपसे पूछा जाए यार what was your ringtone, तो जब ऑडिटरी मतलब ऑडियो से रेलिवेंट कोई चीज़ आ जाएगी तो आप हमेशा क्या करेंगे, लेफ्ट की तरफ देखेंगे और ईयर की तरफ देखेंगे, ठीक है, लेफ्ट और ईयर्स की तरफ मूव करेंगे। इसका ये मतलब है कि आप अपनी ऑडिटरी मेमोरीज को याद कर रहे हैं। <clears throat> Eyes to the left and down, इससे तो आप बिल्कुल मतलब एक्नॉलेज करेंगे आप लेफ्ट की तरफ देखते हैं ऐसे करके और फिर नीचे की तरफ देखते हैं। आप हमेशा याद रखें जब भी आप अपने आप से बातें कर रहे होंगे तो आप हमेशा ऐसे ही करेंगे। आप जब अपने आप से बातें, आप अब कोई काम कर रहे हैं, एकदम से आपको कोई बात याद आ गई, आप अपने आप से बात करें तो आप हमेशा काम छोड़ के ऐसे देखेंगे, फिर नीचे देख के आप सोचते रहेंगे, अपने आप से बातें करते रहेंगे। तो ये ऐसे ही होता है। अब बात करते हैं eyes to the right and up. अब आपने आइज को पहले लेफ्ट की तरफ किया था, अब राइट की तरफ करते हैं। अगर आपने अपनी आइज को राइट की तरफ किया और ऊपर की तरफ देखा तो इसका क्या मतलब है, आप कंस्ट्रक्टिंग इमेजेस जो हैं वो आप विजुअलाइज याद कर रहे हैं। जैसे अगर आपसे पूछा जाए what would your next house look like, आप जो नया घर बना रहे हैं वो कैसा लग रहा है, तो हमेशा वो राइट की तरफ देखेगा और ऊपर करेगा, वो बताएगा इस तरह से घर लगे। जब आप अक्सर ड्रीम्स भी कर रहे होते हैं, यार मैं नया घर लूँगा, मैं नई गाड़ी लूँगा, तो आप हमेशा इसी तरह ही कह रहे होते हैं यार मैं नया घर लूँगा, मैं नई गाड़ी लूँगा, तो आप हमेशा इन चीज़ों को याद कर रहे होते हैं। Eyes to the right toward the ear, अब राइट साइड पे आपने और अपने कानों की तरफ किया, इससे क्या है, आप साउंड क्रिएट कर रहे हैं। जैसे आपसे पूछा जाए can you create a new song and sing it for me, आप क्या मेरे लिए नया गाना गा सकते हैं, तो आप हमेशा राइट की तरफ करेंगे और यूं ईयर्स की तरफ देखें, क्योंकि ये भी ऑडिटरी से रेलेवेंट है। इसी तरह है eyes to the right and down, आपने राइट तरफ देखा और नीचे कर लिया आंखों को, इसका क्या मतलब है, आपकी जो है आप फीलिंग से रेलेवेंट है, ठीक है, आपकी अपनी पर्सनल फीलिंग्स हैं। जैसे कि आपसे पूछा जाए can you remember the smell of a campfire, तो आप हमेशा राइट और फिर नीचे की तरफ देखेंगे। जब रियलाइज करवाया जाए किसी फीलिंग के बारे में, स्मेल की फीलिंग होती है, ठीक है, तो ये आपका बॉडी एंड आई लैंग्वेज। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि जब आप कोई भी फोरेंसिक इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं तो किसी की भी ऑब्जर्वेशन को आप हमेशा जो है वो ऑब्जर्व करें कि उसका बॉडी लैंग्वेज क्या है, उसकी आई लैंग्वेज, क्योंकि ये सिम्टम्स हैं। बट ये भी बात याद रखिएगा, ये गारंटी नहीं करता कि जो बंदा ऐसे कर रहा है वो वाकई में गलत बात कर रहा है। तो this is just a symptoms जो आपको इन्वेस्टिगेशन मुकम्मल करने में हेल्प करेंगे।